रूस युक्रेन युद्ध को शुरू हुए धाई साल से अधिक का समय हो गया है लेकिन रूस और युक्रेन दोनों में कोई भी देश शुकने को तयार नहीं है रूस लगातार अपने हथियारों के जखीरे में बढ़ोत्री कर रहा है रूस ने अपनी नौसेना में आधिकारिक तौर पर RSM-56 बुलावा नुकलियर मिसाइल तैनात कर दिया है ये रूस की सबमरीन लाउंच नुकलियर बैलिस्टिक मिसाइल है इसे सबमरीन क्रूजर यूरी डोलगोर्की में लगाया गया है रूस ने अपनी साथ पंडूबियों में इस मिसाइल को तैनात किया है पांच पंडूबिया रूस की पैसिफिक फ्लीट में हैं और दो नौर्दन फ्लीट में शामिल की गई है अगले दशक के शुरुवाद तक बोरेई क्लास सबमरीन में भी इन्हें तैनात कर दिया गया है तब कुल मिलागर बारपंडूबियों में ये मिसाइल लग जाएगी क्या है आरेसम फिफ्टी सिक्स बुलावा की खासियत बुलावा मिसाइल तीन स्टेज की है और ये सॉलिट फ्यूवल पर चलने वाली बैलिस्टिक मिसाइल है ये करीब 48 फीट लंबी है और वारहेट लगाने के बाद इसकी लंबाई 40 फीट हो जाती है इसमें 6-10 MIRV हतियार लगा सकते हैं इस पर 100-150 किलो टन के एटम बम लगा सकते हैं इस मिसाइल की रेंज 8,300 से लेकर 15,000 किलो मिटर बताई जा रहे हैं ये मिसाइल बहत खतरनाक बताई जाती है अगर इसे रूस अपनी सीमाओं से दागे तो दुनिया के किसी भी कोने में पहुँच सकती है अपनी से अपनी से लेकर 15,000 किलो चाहर भी करताई जाती है तो आगले थाए हैं इस लेकर 15,000 किलोगा समय से जागद़ खर्वादं किलोगा बम लेसे आटमाद उनागा भी कोने में अभीए हैं झाल झाल